Welcome to CIVIL ENGINEERING GROUP. आज के इस लेक्चर में आपको हम window के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। खिड़की, window मीन्स खिड़की के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। Window क्या है, इनके टेक्निकल टर्म्स, इनके टाइप्स, फ्लोर एरिया का कितना परसेंट window का एरिया होना चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में आपको पूरी जानकारी इस लेक्चर में देने वाले हैं। तो लेक्चर को पूरा एंड तक देखें और सीखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप आज का लेक्चर window. देखिए, window का मतलब होता है किसी रेसिडेंशियल या कमर्शियल बिल्डिंग में लगा हुआ वो पार्ट जिससे एयर यानी हवा और जो है सूरज का प्रकाश अंदर आता है, ठीक है। तो इसको किस हिसाब से लगाना चाहिए इसके बारे में आगे बात करेंगे। तो इसको हम window कहते हैं, ठीक है। समझ गए होंगे window किससे कहते हैं। अब तो कुछ में एलिमेंट्स ऑफ window की अगर हम बात करते हैं तो टेक्निकल टर्म्स की बात करें, एलिमेंट्स ऑफ window आपके हो गए, देखिए लिंटर हो गया, लिंटर के नीचे window लगे होते हैं, ठीक है। हेड हो गया, इसको हेड कहते हैं। जंप है, फ्रेम हो गया, ये जिस पर window टिका होता है उसको फ्रेम कहते हैं। सिल लेवल मतलब window के नीचे से जहां तक लगा हुआ है उसकी ऊंचाई को हम सिल लेवल कहते हैं। सिल लेवल नब्बे सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए, वरना बाहर से प्राइवेसी नहीं रहेगी। मलियन हो गया आपके, मलियन कहते हैं इसको, हो गया। ट्रांसम हो गए और टॉप राइट हो गए, ये आपके जो है एलिमेंट्स ऑफ window हो गए। टेक्निकल टर्म्स की अगर बात करते हैं, फ्रेम जिसमें window लगा था मैंने बता दिया। होल्ड फास्ट जो उसमें लोहे के लगे होते हैं जिसके बेस पर window को दीवार में वाल में फिक्स किया जाता है, ठीक है। हॉर्न अब नहीं बनते हैं, हॉर्न जो फ्रेम में आगे को निकला हुआ पार्ट होता है जो अब नहीं होता है। रिवेट जो रिवेट करते होते हैं। ट्रांसम मैंने आपको बता ही दिया। शटर, ये शटर पूरा शटर कहलाएगा, ठीक है। स्टाइल, टॉप रेल, सबसे ऊपर जो window के रेल बने होते हैं, देखिएगा यहाँ मैंने देखा टॉप रेल वो रेल कहलाते हैं, ऊपर में जो बने होंगे वो टॉप रेल कहलाएंगे, ठीक है। बॉटम रेल जो नीचे बने होते हैं, ये नीचे देखिएगा ये बॉटम रेल, इसी तरह आपको जो है लॉक रेल, फ्रीज रेल, ठीक है, फ्रीज रेल। मलियंस, दो पैनल के बीच में जो स्पेस होता है इसको हम मलियंस कहते हैं। पैनल हो गया, ये आपको पैनल है, देख रहे हैं यहाँ पर ये पैनल हो गया आपका। शैश बार और ग्लेजेड बार देखिएगा। लवर्ड, ये लवर्ड window होते हैं, पुट्टी। तो ये कुछ टेक्निकल टर्म्स है यहाँ पर मैंने मेंशन किया आपको, देखिएगा टॉप रेल आपके हो गए यहाँ पर, ठीक है। केसिंग, इसको केसिंग कहेंगे। हंग हो गया, हंग स्टाइल, ठीक है। स्टेप आपके ये हो गए, सॉरी हिंग, जंप हो गया, ठीक है। इस तरह से आपको ट्रेस होल्ड हो गया है आपके। बॉटम रेल मैंने बता ही दिया, मलियंस बता ही दिया, पैनल्स हो गए, देख लीजिएगा। लॉक रेल है, ठीक है, लॉक स्टाइल है और ग्लास पैनल। तो ये इस तरह से मैंने यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश की है। अब अगला क्वेश्चन ये उठता है कि window जो हम लगाते हैं वो किस चीज़ पर डिपेंड होता है, तो वो किन किन चीज़ों पर डिपेंड होता है, तो लोकेशन ऑफ रूम, रूम के लोकेशन के आधार पर, साइज ऑफ रूम, रूम का साइज कितना है उसके आधार पर कितना बड़ा window हम लगाएँगे, ये साइज पर भी डिपेंड करता है। डायरेक्शन ऑफ विंड, हवा का डायरेक्शन कैसा है, हवा पूरब से पश्चिम की ओर चल रही है या पश्चिम से पूरब की ओर चल रही है, उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर, क्योंकि हर तरह जगह का इन्वायरमेंट अलग अलग है, हर जगह का इन्वायरमेंट अलग अलग है, तो वहां पर यह डिपेंड करता है कि हवा किधर से किधर चलती है, उस पर होता है। क्लाइमेट कंडीशन, जाड़े का मौसम ज़्यादा रहता है या सर्दी का मौसम ज़्यादा रहता है या फिर जो है रेनी सीजन ज़्यादा है या फिर जो है बर्फबारी हो रही है, तो इस सब पर क्लाइमेट पर भी डिपेंड करता है। यूटिलिटी ऑफ रूम, रूम की यूटिलिटी और architectural design of view, architectural design पर भी या व्यू पर भी ये डिपेंड करता है। तो ये आपके हो गए क्वेश्चन अगर पूछा जाता है, कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हैं, तो इन सब चीज़ों पर window डिपेंड करेगा कि हम कैसा window लगाएं, कौन सा window लगाएं। और window के साइज की बात करें इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से, तो size of window W, W one, W two, W three से इसको हम इंडिकेट करते हैं, ये सिंबल हो गए। अगर आप जो है सिविल से बिलोंग करते हैं तो आपको पता होगा कि डब्लू प्लान में यही लिखा होता है। प्लान में पूरा हम window नहीं लिख सकते हैं तो हम डब्लू से इंडिकेट करते हैं, W, W one, W two और डब्लू थ्री से इंडिकेट करते हैं। तो अगर डब्लू है तो एक सौ पचास इंटू एक सौ पचास सेंटीमीटर, हालांकि इसमें सिल लेवल कम हो जाता है। अगर डब्लू वन है तो एक सौ पचास इंटू एक सौ बीस, डब्लू टू एक सौ बीस इंटू एक सौ बीस और डब्लू थ्री एक सौ बीस इंटू नब्बे सेंटीमीटर। इसमें सिल लेवल कम हो जाएगा, ये ग्राउंड फ्लोर नहीं, इसको जो है सेकंड फ्लोर पर आप लगा सकते हैं, ग्राउंड फ्लोर पर नहीं लगाना चाहिए। इसके बेटर है कि आप एक सौ पचास इंटू एक सौ बीस का यूज करें। अब एरिया ऑफ window की अगर हम बात करते हैं तो ये फ्लोर एरिया का 15 से 20 परसेंट होता है। कुछ इंजीनियर्स का कहना है 15 परसेंट रेसिडेंशियल बिल्डिंग में या कमर्शियल में 20 परसेंट, बट हम, मेरा ये मानना है कि 20 परसेंट रेसिडेंशियल में होना चाहिए, कमर्शियल में 25 परसेंट तक। जैसे एग्जांपल के तौर पर फ्लोर एरिया अगर 100 स्क्वायर फीट का फ्लोर एरिया है, रूम का फ्लोर एरिया का मतलब होता है फर्श का क्षेत्रफल, इसमें आपको वाल नहीं आता है। तो अगर 100 स्क्वायर फीट है तो देखिएगा 100 इंटू ट्वेंटी डिवीजन हंड्रेड, तो 20 स्क्वायर फीट, यानी window अगर 100 स्क्वायर फीट का फ्लोर एरिया है तो हमको 20 स्क्वायर फीट का window रिक्वायर्ड होगा। तो that means हो गया कि window साइज पाँच गुने चार फीट, तो आपको बीस, पाँच के बीस, बीस स्क्वायर फीट। तो अगर हमको 100 स्क्वायर फीट का फ्लोर एरिया का रूम है तो हमको पाँच इंटू चार का window परफेक्ट रहेगा उसके लिए। अगर हम एक window लगा देते हैं तो मेरा काम चल जाता है। यहाँ तक आप इजीली समझ गए होंगे। अब हम Types of Window को थोड़ा तेज समझाने की कोशिश करेंगे। हालांकि हर window के बारे में, जितने तरह के window मैंने यहाँ आपको बताए हैं सबके बारे में हमने नोट्स बना दिए हैं, लिख दिए हैं, बट आपको थोड़ा तेज हम समझाते जाएंगे। पूरा एक्सप्लेन हम अगर पढ़ पढ़ के करेंगे तो काफ़ी लेक्चर बड़ा हो जाएगा और आप देख नहीं पाएंगे। ठीक है, अक्सर बच्चे जो है फॉरवर्ड कर देते हैं, इससे पूरा वो सीख नहीं पाते हैं। तो यहाँ पर हम आपको हर window के बारे में थोड़ा थोड़ा बताते जाएंगे। सबसे पहला जो मेरा window बनता है, स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि कॉमन मेरा window है पैनल एंड ग्लेजेड। तो जो मेरा पैनल हो गया, पैनल window है, तो जिसमें पैनल ऐसा बना होता है, पैनल window आपका हो गया, और इसमें शीशा लगा हो तो ग्लेजेड हो गया। तो पैनल और पैनल ग्लेजेड window का यूज ग्राउंड फ्लोर पर ज्यादा किया जाता है।
ठीक है, और काफ़ी आज के इस मॉडर्न युग में बहुत सारे ऐसे window हैं जिनका यूज़ किया जाता है, उनके बारे में आपको बताने वाले हैं और इमेज के माध्यम से आपको समझाने वाले हैं वो देखने में कितने अट्रैक्टिव लगते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सिंगल हैंड window, देख लीजिएगा, single hung window, double hung window, arch window, bay window, bow window, casement window, garden window, hopper window, picture window, round circle window, skylight window, sliding window, storm window, casement window, corner window, bay window, dormer window, clerestory window, lantern window, gable window, louvered window, pivoted window, awning window, metal window, jalousie window, glass block window, picture window, panel and glazed window, panel window. तीन सब window के बारे में आपको हम जानकारी देते जाएँगे। सबसे पहले हम बात करते हैं सिंगल हैंड window की। देखने में काफी सुंदर होते हैं, ये फ्लैट भी हो सकते हैं, थोड़ा बाहर की ओर निकले भी भी हो सकते हैं। इनमें और डबल, डबल हंग window में या सिंगल हंग window में अंतर इतना है कि सिंगल में ये ऊपर का जो होता है वो फिक्स होगा, ठीक है, और इसमें क्या होता है कि आप ऊपर से भी इसको खोल सकते हैं और नीचे से भी इसको खोल सकते हैं, यही दोनों अंतर है। तो इस तरह के window अगर है तो आप इसको कहेंगे सिंगल हंग window और ये आपके हो गए डबल हंग window. अब हम बात करते हैं आर्च window की। देखिए आर्च window ऐसा है, ये एक ऐसा window है जिसका यूज आज के इस मॉडर्न युग में होता ही होता है। आप रेसिडेंशियल बिल्डिंग की बात कीजिए, रेसिडेंशियल बिल्डिंग हो या कमर्शियल बिल्डिंग हो, किसी तरह की बिल्डिंग हो, जो है अपनी साइड पर ही मैंने देखा है कि ज़्यादातर लोगों का डिमांड होता है आर्च window. लेकिन आपको याद रहे कि आपको आर्च, आर्च window अगर लगाना है या आर्च डोर आपको लगाना है तो आपको सबसे पहले लिंटर से पहले, यानी लिंटर की जो setting and shuttering and centering होती है, उससे पहले आपको डिसाइड करना होता है, क्योंकि इसकी सेंटरिंग और शटरिंग ऐसे ही की जाती है, यानी आर्च के शेप में की जाएगी, बाद में इस पर window या डोर लगा दिया जाता है। तो आपको पहले से जब भी आप जब प्लान बनवाएँ तो पूरा डिजाइन आपको माइंड में होना चाहिए कि किस तरह का कंस्ट्रक्शन करवाना चाह रहे हैं, तो दिमाग में रख के काम करना चाहिए। तो इसलिए ये वीडियो बहुत ही, लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो सिविल से बिलोंग करते हैं उनके लिए भी है, जो नहीं भी करते हैं, जो अपना खुद का कंस्ट्रक्शन बनवाना चाह रहे हैं तो उनके लिए भी। तो आप यहाँ देख लीजिए आर्च window काफी प्रचलित है, बहुत पॉपुलर है ये window. बात करते हैं बे window की, तो बे window का क्या होता है, थोड़ा सा ये पोर्शन बाहर की ओर निकले हुए होते हैं, ठीक है, देखने में काफी सुंदर लगते हैं, ठीक है। ये ये वन टू थ्री तीन राउंड शेप में भी होते हैं, ये जो है मतलब हाफ सर्कुलर शेप में भी होते हैं, इलिप्टिकल शेप में भी ये होते हैं। इनका भी यूज बहुत होता है और देखने में काफी सुंदर दिखते हैं। कैसमेंट window कैसमेंट window की ये खूबी है कि ये इनका शटर फुल्ली खुलता है, जैसे इनका ये शटर ही बाहर की ओर खुल जाएगा या फिर अंदर की ओर खुलेगा, ठीक है। तो इनको हम कैसमेंट window कहते हैं। इनमें जो ऊपर के ये पार्ट्स होते हैं जो window के ऊपर लगे फिक्स होते हैं, ये नहीं खुलते हैं, ठीक है। ये आपका शटर बाहर की ओर इजली खुल जाएगा। तो ऐसे window को हम कहते हैं कैशमेंट window. पूरी जानकारी मैंने यहाँ दे दी है, आप यहाँ से नोट कर लेंगे ताकि अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको यहाँ से क्वेश्चन का आंसर मिल पाए। पूरा डिटेल यहाँ पर मेंशन है, लेकिन पढ़ पढ़ के समझाने में लेक्चर काफी लंबा हो जाएगा, इसलिए इनकी पहचान और इमेज के माध्यम से आपको हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं। आजकल यही चल रहा है, आप इमेज के माध्यम से इजीली समझ सकते हैं कि कौन window किस तरह का है। देखिएगा यहाँ पर ज्यादातर आपको जो है इमेज में देखें कि window ग्लेजेड है। इसका, इसका पीछे का ये कारण है कि आज के युग में ज्यादातर ग्लेजेड window का यूज बहुत ज्यादा किया जा रहा है। ग्लेजेड window हो तो आप अब आप बात कीजिए तो पूरा कंस्ट्रक्शन का पूरा बंद हो, पूरा बदल गया है, बिल्कुल बिल्कुल इंटीरियर की अगर बात करते हैं तो पूरा बदल गया है। थ्री डी फ्लोर जहां आ गए हैं, पीओपी जो है आपको जो है फॉल्स सीलिंग आ गई है, ठीक है, वॉल पर जो है प्लेट लगते हैं, तो ये कहीं ना कहीं पूरा बदल गया है इंटीरियर। तो ऐसे में window भी हमको हाईटेक लगाना होगा, पैनल ग्लेजेड से काम नहीं चलने वाला है। तो इसलिए आपको फुली ग्लेजेड यहाँ window दिखा रहे हैं आपको हम। हालांकि ये window लकड़ी के भी हो सकते हैं, कैसमेंट window, ठीक है, ये गिलास के ही नहीं लकड़ी वुड के भी हो सकते हैं। अब बात करते हैं एक स्पेशल टाइप की window, गार्डन window. ये ऐसा window देख लें ऐसा होगा जिसमें हमको गमला, फ्लावर के गमले वगैरह रख लेते हैं और ये स्पेस बनाती है, स्पेशली ये किचन में लगते हैं और ये, ये जो आपका किचन प्लेटफॉर्म होता है उसके स्पेस को बढ़ा देते हैं। तो ऐसे को हम क्या कहते हैं, किचन window कहते हैं। ये स्पेशली किचन के लिए बने हैं, बट इनका यूज कई तरह से कंस्ट्रक्शन में होता है, लेकिन ये स्पेशली गार्डन window किचन में बने होते हैं, ठीक है। इसके बाद हॉपर window जो एक तरह से वेंटिलेशन की तरह होते हैं, देख लीजिएगा ये इस तरह से खुलते हैं और ये फिर बंद हो जाएंगे इसलिए यहाँ पर, ठीक है, ये लॉक हो जाएंगे। तो ये इनको कहते हैं हम hopper window. Round circle window की बात करते हैं तो जैसा कि नाम से आपको पता चलता है कि राउंड शेप में चुके ये होते हैं, ठीक है, इस तरह का ये फ्रेम लगा होता है, गोल ही फ्रेम इसमें लगा होता है, ठीक है, और ये इनके पैनल जो है फिक्स होते हैं। तो ये सिर्फ सूरज का प्रकाश अंदर आने के लिए इनका यूज कर, देखने में काफी ये सुंदर लगते हैं। रेयर window है ये, इनका यूज बहुत ही कम होता है, रेयर केस में इनका यूज किया जाता है। स्काईलाइट window, देखिएगा एक क्वेश्चन भी मेरे पास था कि अगर कोई ऐसा मेरे पास रूम हो या मेरा बाथरूम हो जहां पर चारों तरफ से पैक हो और window खोलने की जगह ही नहीं हो, तो ऐसे में हम क्या करेंगे, तो ऐसे में स्काईलाइट window का हम यूज करते हैं। स्काईलाइट window का मतलब होता है ये रूफ में यानी छत में लगे होते हैं, तो छत में ये window लगे होते हैं तो इसे स्काईलाइट window कहते हैं। लेकिन याद है कि अगर ये, ये window स्काईलाइट window छत में लगे होते हैं तो इसके ऊपर कुछ अगर बना होगा तो फिर ये काम नहीं करेगा, तो इसके ऊपर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए तभी ये काम करेगा। तो ये चूंकि स्काई की ओर खुलते हैं इसलिए इनको स्काई लाइट, लाइट window कहते हैं। बंगलो वगैरह में इनका खूब यूज होता है और देखने में भी ये काफी सुंदर लगते हैं, फुल्ली ग्लेजेड भी हो, होते हैं ये, ठीक है।
ग्लेजेड ही होते हैं ये, ठीक है। फ्रेम में ये मेटल या एल्यूमिनियम के फ्रेम में ये लगे होते हैं, काफी देखने में सुंदर होते हैं। इनका यूज सिर्फ बाथरूम में ही नहीं, इनका यूज बेडरूम में, में भी ऊपर से किया जा सकता है, अगर इन केस में अगर आपके पास स्पेस नहीं है window लगाने की, तो ऐसे कंडीशन में। अब हम बात करते हैं स्लाइडिंग window का। इनका यूज कमर्शियल बिल्डिंग में ज्यादा किया जाता है। ये स्लाइड होते हैं काफी, ये यहाँ से यहाँ तक आपको जो है दो मीटर तक होते हैं, हो सकते हैं, और इनको स्लाइड करके एक के बाद एक बंद किया जाता है, खोला जाता है, तो ये स्लाइड window कहलाते हैं। इनका यूज बहुत किया होगा, आप जितने भी जो है कमर्शियल बिल्डिंग देखते होंगे, रेसिडेंशियल में भी इनका यूज किया जाता है। आप देखे होंगे इस तरह के window का, ये एल्यूमिनियम के फ्रेम में ग्लेजर शीशा लगे होते हैं। देखिए आजकल एल्यूमिनियम का फ्रेम, वुड का फ्रेम न के बराबर यूज हो रहा है, एल्यूमिनियम के फ्रेम ज्यादा यूज हो रहे हैं और उसमें ग्लेजर ज्यादा यूज हो रहे हैं। तो दो, दो पर्पस है, पहला तो ये कि देखने में ये सुंदर होते हैं, दूसरा ये कि ये सस्ते होते हैं, मतलब वुड की तो अगर कंपेरिजन करें तो उसमें ये सस्ते होते हैं, देखने में ये काफी सुंदर होते हैं, बट इनका यूज ग्राउंड फ्लोर पर ग्लेजेड window का यूज, फुल्ली ग्लेजेड window का यूज नहीं करना चाहिए। और ऑफकोर्स अगर ग्राउंड फ्लोर पर इनका आप यूज करते हैं तो सामने में आगे लोहे की ग्रिल लगी होगी ताकि इसको प्रोटेक्शन दे, कोई शीशा तोड़ के अंदर ना आ पाए, तो ये प्रोटेक्शन के तौर पर ग्रिल का यूज किया जाता है। ये स्लाइडिंग window हो गया। स्टॉर्म window, ये भी एक स्पेशल टाइप के window है, इनका यूज हर कंस्ट्रक्शन में नहीं किया जाता है, यहाँ पर मैंने इनको मेंशन कर दिया है। अब बात करते हैं कैशमेंट window की, तो ये भी खुल जाते हैं, बाहर की ओर ही खुलते हैं। ये एक window मैंने अभी बताया था वो बाहर या अंदर दोनों की तरफ खुलते हैं, बट ये कैशमेंट window सिर्फ बाहर की ओर ही खुलते हैं, ठीक है। यहाँ से ये पूरा ये डोर इनका खुल जाएगा, तो इनका भी यूज ग्राउंड फ्लोर पर नहीं किया जाता है, first floor, second floor, third floor पर इनका यूज किया जाता है, क्योंकि ये फुल्ली ग्लेजेड अगर है तो इनका ग्राउंड फ्लोर पर यूज नहीं करना चाहिए। और ये क्योंकि इसमें प्रॉब्लम भी है, कोई अंदर आ सकता है, तो ये इनका यूज ग्राउंड फ्लोर पर नहीं करना चाहिए। देखने में काफी सुंदर होते हैं ये कैसमेंट window. अब हम बात करते हैं कॉर्नर window की। इनका यूज आपको ground floor, first floor, second floor, third floor सब में किया जाता है, लेकिन यह है कि अगर फुल्ली ग्लेजेड लगाते हैं तो आपको बाहर से ग्रिल लगा होना चाहिए प्रोटेक्शन के लिए इसके, ठीक है। इसमें होता क्या है कि बीच में ये आपका कॉर्नर हो गया, कॉर्नर के इस साइड और उस साइड दोनों साइड ये window होते हैं। इनका दो फायदा, एक कि अगर मान लिया इधर से हवा चल रही है तो आप इसको ओपन कर पाएंगे, और इधर से अगर धूप आ रही है तो आप इसको बंद करके इस पर जो है कर्टन इसको कंप्लीट लगा सकते हैं, फिर इधर से आप खोल सकते हैं। तो ये देखने में भी सुंदर होते हैं, इनके दोनों फायदे हैं, इसलिए इनका यूज बहुत किया जाता है। ये फुल्ली ग्लेजेड भी हो सकते हैं, हाफ ग्लेजेड भी होंगे, पैनल ग्लेजेड भी हो सकते हैं। इसको ऐसे window को हम कहते हैं कॉर्नर window. इनका यूज बहुत किया जाता है, इनका यूज रेसिडेंशियल और कमर्शियल दोनों बिल्डिंग में इनका यूज होता है। अब बात करते हैं वे window की, तो देखिएगा ये वे window है, इस तरह के ये होते हैं, ये भी बाहर की ओर थोड़ा निकले हुए होते हैं दोनों साइड से, इधर भी उधर भी और आगे भी। तो ये इस साइड भी हो गया, उस साइड भी, तीन तरह से होते हैं, तीन को हम वे window कहते हैं। डॉर्मर window की अगर हम बात करते हैं, अगला पॉइंट मेरा, तो डॉर्मर window सिर्फ स्लोपी रूप में लगे होते हैं, ये फ्लैट रूप में नहीं लगते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये भी छत में ही लगे होते हैं, तीन को हम कहते हैं डॉर्मर window. ये स्पेशल टाइप के window हैं, जहाँ पर बारिश ज्यादा होती है, ठीक है, वहां पर जो स्लोपी रूप बनते हैं वहां पर इनका यूज ज्यादा किया जाता है।
क्लिश स्टोरी window की अगर बात करते हैं तो देखिएगा ये इस तरह के होते हैं, ये वेंटिलेशन के शेप में ये उठ जाएँगे, ये भी इनका फ्रेम जो है ऊपर की ओर उठ जाता है, फिर इसको आप नीचे से बंद कर सकते हैं। तो इस तरह के window भी जनरली कम यूज़ किए जाते हैं। कमर्शियल बिल्डिंग में इनका यूज़ बहुत होता है, रेसिडेंशियल बिल्डिंग की में नहीं होता, कमर्शियल में इनका यूज़ ज़्यादा किया जाता है। बात करते हैं लाल लालटन window की, तो ये भी ऊपर में बने होते हैं, छत के ऊपर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये भी छत के ऊपर इस शेप में आप बने होते हैं। तो इस window को हम लालटन window कहते हैं, ठीक है। ये भी स्पेशल टाइप के window है और इनका भी यूज कॉमनली नहीं किया जाता है, ठीक है। गेबल window, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखने में काफ़ी सुंदर होते हैं। ये ग्लेजेड, फुल्ली ग्लेजेड भी हो सकते हैं, पैनल ग्लेजेड भी हो सकते हैं, ठीक है। ये तरह के स्पेशल टाइप के window हैं, ये स्लोपी रूफ में इनका भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। इनका यूज़ भी स्लोपी रूफ में किया जाता है, स्लोपी जो रूफ है उनमें इनका यूज़ किया जाता है, ठीक है। अगला बात करें लवर्ड window की, काफ़ी पॉपुलर window है। लवर्ड window काफ़ी पॉपुलर है। इनमें खूबी क्या है कि आप इनके डोर को बंद करके भी, इनके शटर को, सॉरी, इनके शटर को आप बंद करने के बाद भी इनमें एयर ले सकते हैं। इनमें पुश सिस्टम होता है, इसको आप उठा देंगे तो हवा अंदर ईजिली जाएगी, हवा जाएगी, बट आप बिना डोर खोले इनसे हवा प्राप्त कर सकते हैं। ये आपको आर शेप में भी होते हैं, नॉर्मल भी होते हैं ये, तो इनको हम कहते हैं लवर्ड window. जैसे कि लवर्ड डोर के बारे में मैंने आपको बताया था, इनके बारे में पूरी डेफिनेशन, पूरी जानकारी मैंने यहाँ पर मेंशन कर दी है। अब बात करते हैं पाइवोटेड window की। स्पेशल टाइप के window है। देखिए इनका एक शटर होता है जो इस पर धुरी पर यहाँ पर लगा होता है, नीचे दोनों फिक्स होता है, ये शटर खुल जाते हैं बिल्कुल डोर के जैसा इनका शटर बिल्कुल पूरी तरह खुल जाता है, फिर आप इसको इजीली बंद कर सकते हैं। तो ऐसे को pivoted window, sorry pivoted window कहा जाता है और ये स्पेशल टाइप के window है, ठीक है, ये स्पेशल टाइप के ये window है। अन्य window की अगर बात करते हैं तो देखिएगा इस तरह से होते हैं, ये खुल जाते हैं, वेंटिलेशन आप इनको कह सकते हैं वेंटिलेशन की तरह ये होते हैं, ये पूरा ओपन हो जाएँगे, ऊपर उठा सकते हैं, हाफ इनको ऊपर उठा सकते हैं, फिर आपको नीचे कर सकते हैं। ये जो है फुल्ली ग्लेजेड भी हो, हो, हो सकते हैं, ठीक है। और ये शीशा के ही ज़्यादातर होते हैं, ये फाइबर के ये बने होते हैं। शीशा का इसलिए कि एल्यूमिनियम फ्रेम में लगाए जाते हैं कि देखने में काफ़ी ये सुंदर लगते हैं। मेटल window की बात करें तो जो है अगर ग्रामीण क्षेत्रों की बात कीजिए तो वहाँ पर इनका बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, मेटल के बने होते हैं। देखिएगा ये मेटल का लगा होता है, ठीक है। वैसे तो हर ग्लेजेड window में अगर आप ग्राउंड फ्लोर में बना रहे हैं तो उनको उनमें आपको ये लगा देना चाहिए, उनको प्रोटेक्शन ये मेटल से देना चाहिए। उसके बाद अंदर में ग्लेजेड window लगाइए या फिर वुड का window लगाइए, लेकिन आपको इसमें मेटल का प्रोटेक्शन आपको देना चाहिए। जलाजी window की बात करते हैं तो जलाजी window के बारे में देख लीजिए कि पूरा इस तरह से ये बने होते हैं, ठीक है। स्पेशल टाइप के भी window है, ठीक है, इनका यूज़ कॉमनली नहीं किया जाता। देख लीजिएगा पूरे ये इधर और इधर दोनों शेप दोनों तरफ होते हैं, इधर भी होंगे और ये ऐसे भी होंगे, तो इनका यूज़ कॉमनली नहीं किया जा सकता है। ग्लास ब्लॉक window की बात करते हैं, इसमें ग्लास ब्लॉक बने होते हैं, फ्रेम में सिर्फ ग्लास का ब्लॉक लगा होता है, इनको हम ग्लास ब्लॉक window कहते हैं।
अगला मेरा है पिक्चर window. पिक्चर window दो तरह के होते हैं। एक होता है फिक्स होता है window जिसमें आपका पिक्चर सिर्फ लगा होता है, यानी कि ये फिक्स होंगे और इस पर पिक्चर बनी होगी जिससे आप ये खुलते नहीं हैं और आप इनसे बाहर का नज़ारा देख सकते हैं। या फिर अगर ये फिक्स होंगे तो आप अंदर जो पिक्चर इस पर लगी होगी आप उसी को देख पाएंगे, ठीक है। और अगर ये अगर बाहर का आप इसका दृश्य का आनंद लेना चाहते हैं तो ये ऐसे होंगे, बट ये खुलेंगे नहीं। इनके डोर क्या होते हैं वो फिक्स होते हैं, ये खुलते नहीं हैं। इनमें सिर्फ बाहर के जो है अट्रैक्टिव चीज़ों को देखने के लिए इनका यूज़ किया जाता है। ये फुल्ली ग्लेजेड भी हो सकते हैं और ये एल्यूमिनियम फ्रेम में भी हो सकते हैं, लेकिन इनको ग्राउंड फ्लोर में नहीं बनाना चाहिए। इनको ग्राउंड फ्लोर में इनका यूज़ नहीं बनाना चाहिए। पिक्चर window दो तरह के होते हैं, मैंने बता दिया। एक इसलिए फिक्स होते हैं और इनमें पिक्चर लगा होगा जिसको आप थ्री डी पिक्चर को देख के दे, देख सकते हैं, बट उनसे ना तो एयर और जो है लाइट दोनों नहीं आती है अंदर में। और एक ऐसे होते हैं जिनको आप जो है लाइट आती है, बट ये चूंकि फिक्स होते हैं इसलिए इससे एयर नहीं आती अंदर। वैसे भी आजकल फिक्स window का यूज़ ज़्यादा किया जाता है, क्योंकि हर घर में एयर कंडीशन लगे होते हैं तो वहाँ पर window खोलने का सवाल ही नहीं उठता है। इसलिए ज़्यादातर जो window होते हैं हमारे वो ग्लेजेड होते हैं और वो फिक्स होते हैं। पैनल window की बात करते हैं, सबसे पॉपुलर अगर आप जो है ग्रामीण क्षेत्रों की बात कीजिए तो इस तरह के window आपने बहुत देखे होंगे। ये पैनल एंड ग्लेजेड हो गया और ये पैनल window हो गया। इस तरह का यूज़ ज़्यादा किया जाता है। मतलब ग्राउंड फ्लोर पर पहले इनका यूज़ बहुत किया जाता था, इस तरह के window का यूज़ किया जाता है, लेकिन इनके आगे लोहे की जो है मेटल का window लगा होता है, यानी ग्रिल लगी होती है इनको प्रोटेक्शन देने के लिए। तो ये आपके हो गए पैनल window और ये है पैनल एंड ग्लेजेड window. ये window ऐसा है जो कॉमनली यूज होता है, मतलब अगर ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें तो हर घर में ऐसा window आपको मिल जाएगा, यानी पैनल और पैनल एंड ग्लेजेड इस तरह के window कॉमनली आपको मिल जाएंगे और ज़्यादातर यूज होते हैं, ये मजबूत भी होते हैं। बट ग्लेजेड window की जो एल्युमिनियम फ्रेम में लगे होते हैं उनकी अगर कंपैरिजन करें इनसे तो ये ज़्यादा महंगे होंगे और ज़्यादा ये प्रोटेक्शन देते हैं, बट देखने में इतने सुंदर उतने सुंदर ये नहीं लगते हैं जितने के ग्लेजेड window लगते हैं। ये थे window के बारे में जितने Types of Window आपको मैंने बताया, सबके बारे में आपको जानकारी दे दी। अब आपको ये तय करना है कि अगर आप कोई कंस्ट्रक्शन बना रहे हैं या बनवा रहे हैं तो किस तरह का window का यूज़ आपको उसमें करना चाहिए। आगे आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे इनके एस्पेक्ट की, कि window का एस्पेक्ट कैसा होना चाहिए, कितने डिग्री पर होना चाहिए, किस साउथ ईस्ट साउथ वेस्ट कैसे इनका एस्पेक्ट होना चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। हम इसलिए नहीं बात कर रहे हैं कि लेक्चर काफ़ी लंबी हो जाती है और आप उसको देख नहीं पाते हैं। तो अगर मेरा लेक्चर पसंद आया हो तो जो है इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल CIVIL ENGINEERING GROUP को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मेरे चैनल पर आने वाले लेक्चर की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको जाए और आपको लेक्चर मिस ना करें। शिकायत या सुझाव के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैंने तेजी में थोड़ा सा इसलिए इसको बनाया है कि मैं देख रहा हूँ कि अगर मैं काफ़ी स्लो में जब बोलता हूँ लेक्चर में और तो आप इसको पूरा देख नहीं पाते हैं, नहीं देखते हैं, इग्नोर कर देते हैं, तो ऐसे में कुछ फ़ायदा होता नहीं, आप कुछ सीख नहीं पाते हैं। इसलिए हमने थोड़ा सा फास्ट इसको बनाया है कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो और आप इसको इजीली देख पाएँ और समझ पाएँ। हम आशा करते हैं कि आप इसको अच्छे से समझ पाए होंगे। शिकायत या सुझाव के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। कोविड नाइन्टीन का प्रकोप है हमारे देश में, तो आप जो है सोशल डिस्टेंसिंग नियमों का पालन करें, मास्क लगाएं, सैनिटाइजर का यूज करें, अपने हाथों को बार बार साबुन से धोएं और ऑनलाइन सीखते रहें। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए good bye, good bye, that's all.